Hello everyone, welcome to my channel. आज के वीडियो में मैं आपके साथ LKG class के इंग्लिश सब्जेक्ट का वर्कशीट शेयर करूंगी। LKG class में इंग्लिश सब्जेक्ट में जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स पढ़ाए जाते हैं आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जिससे उनके आने वाले एग्जाम्स के लिए भी प्रिपरेशन में हेल्प मिलेगी। आज के वीडियो में जितने भी वर्कशीट्स मैंने आपके साथ शेयर किए हैं उसके PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ओपन करके PDF पर क्लिक करके उसका जेरोक्स निकलवा कर आप बच्चों को घर पर इसकी प्रैक्टिस करवा सकते हैं। तो शुरू करते हैं वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है सर्कल डी एंड डी। यहाँ पर कैपिटल और स्मॉल दोनों ही डी दिए गए हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि LKG class में बच्चों को कैपिटल और स्मॉल दोनों ही अल्फ़ाबेट्स ए टू जेड तक सिखाए जाते हैं। तो इन वर्ड्स में बच्चों को डी लेटर को फाइंड करना है, सर्कल करना है। तो यहाँ पर है डी, डोर में यहाँ पर डी है तो इसके ऊपर सर्कल करेंगे। डब, डब में यहाँ पर स्मॉल डी है तो इसे भी सर्कल करेंगे। बर्ड में यहाँ पर स्मॉल डी है तो इसे सर्कल करेंगे। बच्चों को इन वर्ड्स में डी लेटर को आइडेंटिफाई करके सर्कल करना है। यहाँ पर डी है तो इसे भी सर्कल करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू है write the missing letters from A to G. यहाँ पर बीच बीच में मिसिंग लेटर्स हैं तो बच्चों को यहाँ पर लिखना है। तो ए के बाद आ जाएगा, कैपिटल में है तो कैपिटल में ही लिखेंगे। ए के बाद आ जाएगा B, C, D, E, F, G. Question number three है match the capital letters to their small letters. इधर कैपिटल लेटर्स दे दिए गए हैं और इधर स्मॉल लेटर्स और बच्चों को सेम लेटर्स को मैच करना है। तो इधर कैपिटल बी है तो इधर स्मॉल लेटर को फाइंड करेंगे और उससे मैच करेंगे। तो यहाँ पर है स्मॉल बी तो इससे मैच करेंगे। Capital D, small D. Q, यहाँ पर स्मॉल क्यू इधर है तो इसे इससे मैच करेंगे। जे, स्मॉल जे, इससे मैच करेंगे। Capital P, small P, capital C, small C, इससे मैच करेंगे। नेक्स्ट वर्कशीट है match the picture to the first letter of the word. यहाँ पर पिक्चर्स दिए गए हैं और इन पिक्चर्स को उनके फर्स्ट लेटर से मैच करना है। तो आइस है की पिक्चर है यहाँ पर, तो आइस किस लेटर से होता है? ई फॉर आइस, तो इसे ई से मैच करेंगे। कैट, कैट का फर्स्ट लेटर क्या है? सी, सी फॉर कैट, तो इसे सी से मैच करेंगे। ये स्टार की पिक्चर है, S for star.
Moon, M for moon, moon का फर्स्ट लेटर एम होता है तो इसे एम से मैच करेंगे। Key, K for key. Question number four है, write the small letters for the given capital letters. यहाँ पर कैपिटल लेटर्स दिए गए हैं और इनका स्मॉल लेटर्स लिखना है। तो ए का स्मॉल लेटर लिखेंगे, स्मॉल में ए इस तरह से होता है तो इसे लिखेंगे। एन का स्मॉल लेटर हो जाएगा एन, ई, एच, बच्चों को इस तरह से लिखना है, V, P. Question number five, write the names of the following pictures. जो यहाँ पर पिक्चर्स दिए गए हैं उनके नेम यहाँ पर लिखने हैं। तो ये डॉग की पिक्चर है तो यहाँ पर लिखेंगे D O G dog, D O G dog. Cow, C O W. Next ball की पिक्चर है तो यहाँ पर लिखेंगे B A double L ball. Next tree की पिक्चर है तो यहाँ पर लिखेंगे T R double E. Question number six है, write the capital letters for the given small letters. यहाँ पर स्मॉल लेटर्स दिए गए हैं और बच्चों को इनका कैपिटल लेटर्स लिखना है। इससे बच्चों को स्मॉल और कैपिटल लेटर को रिकॉग्नाइज करने में हेल्प मिलती है। तो यहाँ पर स्मॉल एक्स है तो बच्चे यहाँ पर कैपिटल एक्स लिखेंगे। I, R, E, G, H. Question number seven, write the following letters in alphabetical orders. यहाँ पर लेटर्स आगे पीछे करके दिए गए हैं जिनको बच्चों को अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करना है। Alphabetical orders means A B C D का जो फॉर्म करेक्ट फॉर्म होता है उस फॉर्म में उन्हें लिखना है। तो सबसे पहले आ जाएगा ए, उसके बाद आ जाएगा ए के बाद यहाँ पर आ जाएगा सी, सी के बाद आएगा ई, ई के बाद आता है एफ, एफ के बाद आ जाएगा जी, फिर आ जाएगा एच, आई, जे, के यहाँ पर नहीं है, एल, एल के बाद आ जाएगा एम। बच्चों को इस तरह से अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करना है। क्वेश्चन नंबर एट है, trace the following and after tracing write the alphabet next to it. जो यहाँ पर अल्फ़ाबेट्स दिए गए हैं उनको ट्रेस करना है और इसके बाद कौन सा अल्फ़ाबेट आएगा उसे यहाँ पर लिखना है। तो यहाँ पर पहले ट्रेस करेंगे इस तरह से, और आर के बाद कौन सा अल्फ़ाबेट आता है? आर के बाद आता है एस। तो बच्चे यहाँ पर एस लिखेंगे। यहाँ पर है डब्ल्यू, डब्ल्यू के बाद आएगा एक्स। बच्चे यहाँ पर लिखेंगे एक्स। नेक्स्ट है number nine, match the capital and small letters to the picture. यहाँ पर कैपिटल लेटर्स दिए गए हैं, यहाँ पर पिक्चर दी गई है और इधर स्मॉल लेटर्स दिए गए हैं। और इन लेटर्स से जो पिक्चर होते हैं उसको कैपिटल और स्मॉल दोनों से मैच करना है। इसमें भी बच्चों को capital and small same letter को आइडेंटिफाई करने में हेल्प मिलेगी इस वर्कशीट से। तो यहाँ पर एम फॉर क्या हो जाएगा? एम फॉर मंकी। और इधर एम लेटर कहाँ है? इधर है, तो इससे मैच करेंगे। सी, सी फॉर कैप, तो इसे कैप से मैच करेंगे। और इधर सी लेटर यहाँ पर है तो इससे मैच करेंगे। एच, एच फॉर हाउस, और इधर एच यहाँ पर है तो इससे मैच करेंगे। जी, जी फॉर ग्रैप्स, और इधर जी कहाँ है? इधर है, तो इससे मैच करेंगे, स्मॉल जी से मैच करेंगे। एफ फॉर फ्लावर, और इधर स्मॉल एफ किधर है? यहाँ पर है, तो इससे मैच करेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन है, write the capital oblique small letters. जहाँ पर कैपिटल लेटर्स है उसका स्मॉल लेटर लिखना है और जहाँ पर स्मॉल लेटर दिया गया है उसका कैपिटल लेटर लिखना है। तो बी का स्मॉल लेटर हो जाएगा, इस तरह से लिखेंगे। यहाँ पर कैपिटल पी है तो यहाँ पर स्मॉल पी लिखेंगे। यहाँ पर स्मॉल जी है तो इसे कैपिटल जी लिखेंगे। यहाँ पर स्मॉल एम है तो यहाँ पर कैपिटल एम लिखेंगे। यहाँ पर कैपिटल एफ है तो स्मॉल एफ लिखेंगे। यहाँ पर स्मॉल डी है तो कैपिटल डी लिखेंगे। तो आज के वीडियो में हमने एल के जी वर्कशीट का पार्ट वन देखा। वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, इसलिए इसका पार्ट टू मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस उनको मिलती रहे। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में पार्ट टू के साथ।